आलू बैंगन पालक की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने दो बैंगन, एक आलू और दो हरी मिर्च, दो तीन लहसुन और आधा इंच अदरक और एक टमाटर ली हूँ। इन्हें अच्छी तरह से धोकर आप लें। यहाँ मैंने मेथी के पत्ते को अच्छी तरह से छाँट कर धोकर उसे लिया है। यहाँ पचास ग्राम मेथी है। यहाँ मैंने करीब तीन सौ से चार सौ ग्राम पालक के पत्ते इन्हें काफ़ी अच्छी तरह से मैंने धोकर और इसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट ली हूँ। ये सब्ज़ी काफ़ी लाजवाब बनती है। तो यहाँ अब जो धुले हुए हमारे सामान थे, आलू को मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया, बैंगन को भी काट ली और एक टमाटर भी मैंने लिया है। यहाँ अदरक को मैंने क्रश कर ली हूँ और छोटे टुकड़ों में लहसुन को मैंने काट लिया है और दो हरी मिर्च जो थी उन्हें भी मैं बारीक काट ली हूँ। और सब्ज़ी में डालने के लिए मैंने बहुत थोड़ी मात्रा में हाफ़ टी स्पून जीरा, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्ची, स्वाद के अनुसार नमक और थोड़ी सी हल्दी ली है। हल्दी इसमें कम पड़ती है। तो यहाँ मैंने पैन में एक टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल लिया, सरसों का तेल लिया। जब यह गर्म हो जाए तो इसमें आप जीरा का फ़ोरन डाल दें और कटी हुई हरी मिर्च, अदरक और लहसुन को डालकर ब्राउन होने तक पकाएँ। ये सब्ज़ी बहुत ही लाजवाब बनती है। जब हमारी ये फ़ोरन ब्राउन हो जाए तो आप उसमें कटी हुई आलू डाल दें। फिर कटी हुई बैंगन को भी डाल दें और इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लें और आप इसे ढककर दो दो मिनट तक पकने दें। फिर ढक्कन हटाने के बाद आप इसे अच्छी तरह से चलाते हुए हल्का ब्राउन होने तक आप भून लें। यहाँ देखिए हमारी बैंगन भून रही है, आलू बैंगन। जब ये ब्राउन हो जाए तो इसमें आप स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर दें। और जो मैंने कटी हुई मेथी रखी थी, मेथी के पत्ते उसे डाल दें। आलू बैंगन पालक की सब्ज़ी में अगर मेथी की न के ना पड़े तो उसे टेस्ट थोड़ी कम आ जाती है, लेकिन मेथी के पत्ते डाल देने पर टेस्ट बहुत ही लाजवाब आती है। यहाँ मैंने थोड़ी सी हल्दी को भी डाल दिया, थोड़ी लाल मिर्च को भी डाल दें। ये स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने थोड़ा टेस्ट को बढ़ाने के लिए डाला है और इसे अच्छी तरह से एक दूसरे में मिक्स कर दें।
और इसे ढककर दो मिनट तक पकने दें और फ्लेम को स्लो ही रखेंगे। पुनः इसे ढक्कन को हटाकर आप इसमें एक जो मैंने टमाटर रखी थी उसे मैं डाल दिया और थोड़ा एक दो मिनट के लिए ढक दे ताकि टमाटर अच्छे से थोड़ा सीख जाए। अब मैं ढक्कन को हटाकर इसे भूनूँगी। इसे आप हल्के आंच पर भूनते रहें। मेथी भी हमारी अच्छी तरह से भून चुकी है। हमारी सारी सब्जियाँ अब अच्छी तरह से भून चुकी हैं। तो इसमें मैं अब पालक को ऐड करूँगी। आप सारे पालक को ऐड कर लें। इस सब्ज़ी को बनाने में पालक के पानी से ही ये सब्ज़ी बनती है। आप अलग से पानी ना डालें और इसे ढककर पाँच मिनट तक पकने दें। पाँच मिनट के बाद आप ढक्कन हटाएँ। देखिए कि इस पालक हमारी पक, हल्की पक चुकी है। तो धीरे धीरे आप इसे ऊपर नीचे कर लें। चूँकि हमारे हाथ में कैमरा है, इसलिए मैं ठीक से नहीं चला पा रही हूँ तो क्षमा चाहूँगी आपसे। तो यहाँ मैंने ऊपर नीचे करके सभी सब्जियाँ को आप मिला दें और इसे ढक दें। ढककर इसे स्लो फ्लेम पर पकने दें। फिर ढक्कन हटाएँ, देखें ये लगभग हमारी सब्ज़ी पक चुकी है। तो आप आपको ग्रेवी कितना कैसे रखना है, गाढ़ा रखना है या थिक रखना है, उसी अनुसार से आप इसको बना लेंगी। तो यहाँ हमारी सब्ज़ी बिल्कुल बनकर रेडी हो गई है और इसे आप चावल रोटी किसी के साथ खा सकती हैं, खाने में बहुत ही लाजवाब लगती है। तो आप इसे ज़रूर बनाकर ट्राई करेंगी और कैसा लगा आप ज़रूर हमें बताएंगी और अगर कुछ कमी हो तो वो भी आप हमें बताएंगी।